नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। देखिए, आज हम लोग लेके आए हैं आपके सामने एक नया स्टॉक, जिसके अंदर हम लोग कुछ रिव्यू करेंगे, कुछ एनालिसिस करेंगे कि हमारा स्टॉक हमें 10 से 15 परसेंट का मूव दे दे। देखिए, कुछ हमारे पास जो जो स्टॉक्स होते हैं वो मंथली स्टॉक्स होते हैं, कुछ स्टॉक्स होते हैं वीकली स्टॉक्स होते हैं, और कुछ स्टॉक्स हमारे होते हैं वो डेली पे होते हैं, जिसमें हमें मोमेंटम 15 से 20 परसेंट का एक्सपेक्टेड मूवमेंट रहता है कि इस मूवमेंट के अंदर हम लोग अपना प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लें, क्योंकि हमारे जो रैंडमली जो अमाउंट है वो डीमेट में रखा ही होता है, तो उस डीमेट को पड़े रहने से क्या फ़ायदा, तो हम उसकी एक तरह से trading कर लेते हैं। तो trading में 15 से 20 परसेंट का मूव हमें मिल जाता है, तो हम उसको एग्जिट कर लेते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और वॉच करते रहिए मेरे चैनल को। लेकिन अभी आपने, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि आने वाले मेरे वीडियो के जितने भी नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँच सके। तो चलिए शुरू करता हूँ। देखिए, ज़्यादातर मैं अपनी जर्नी है वो स्टॉकेज से ही देखता हूँ कि मेरे इस स्टॉकेज के अंदर क्या हो रहा है। तो स्टॉकेज के अंदर आप देखते हैं आज हम लोग कुछ नया। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे देखूंगा trading स्टॉक्स के अंदर कि आज के दिन ट्रेंडिंग के अंदर कौन-कौन से स्टॉक स्टॉक्स थे। तो सबसे पहले मैं देखता हूँ यहाँ पे प्राइस मूवर का। तो प्राइस मूवर में हमारे पास पीरामल है, विजय है, और श्री राम पिस्टन है, श्री राम फाइनेंस है, आलोक है, Aether इंडस्ट्रीज है। तो ये लावपाला है, ये है। तो चलो इनको थोड़ा सा दिमाग में रखते हैं और उसके बाद वॉल्यूम शॉकर में देखते हैं कि वॉल्यूम शॉकर में सबसे अच्छा स्टॉक्स कौन सा लग रहा है। तो एप्टस वैल्यू हाउसिंग, इसका जो चेंजमेंट है वो minus nine eight point nine है, क्योंकि ये बढ़ने की बजाय नीचे गिर गया, जबकि 80 टाइम्स ये ऊपर आया है। और यहाँ पे Aether इंडस्ट्रीज़, ये देखिए, इसमें साढ़े नौ परसेंट का चेंजमेंट था आज, Aether में साढ़े नौ परसेंट का चेंजमेंट था। और 52 वीक हाई में देखते हैं कि कौन सा स्टॉक मिलेगा अपन को 52 वीक हाई के अंदर। तो 52 वीक हाई में भी श्रीराम फाइनेंस मिल रहा है, सुप्रीम पेट्रोकेम मिल रहा है, Aether मिल रहा है। तो श्रीराम फाइनेंस को मैं लगा के देखता हूँ यहाँ पे, श्रीराम फाइनेंस को अपन लगा के देखते हैं डेली के ऊपर। तो ये देखिए स्टॉक्स है वो मतलब ब्रेकआउट तो दे रहा है अपन को, एक ब्रेकआउट तो दे ही रहा है, लेकिन वो ब्रेकआउट दे रहा है गैप अप के साथ ब्रेकआउट दे रहा है, यानी कि इसमें तेज़ी कॉफ काफ़ी ज़्यादा रहेगी। और पीछे ये एक इसने ब्रेकआउट ये दिया ही है, तो यहाँ तक अपन इसको नहीं देखेंगे, इसको जाने देंगे, कोई मतलब नहीं है। दूसरा स्टॉक देखते हैं सुप्रीम।
सुप्रीम पेट्रोकेम, सुप्रीम पेट्रोकेम देखते हैं। सुप्रीम पेट्रोकेम, ये तो काफ़ी बढ़ गया, ये तो काफ़ी बढ़ गया। सुप्रीम पेट्रोकेम तो काफ़ी बढ़ गया, इसके अंदर तो अब अपॉर्चुनिटी हम लोग नहीं देख पाएंगे, तो इसको अपन और क्या करेंगे, देखते हैं इसमें डेली के अंदर ये देखिए थोड़ा इसके जस्ट ऊपर इसने ब्रेकआउट दिया, तो मैं इसको कंसिडर नहीं करूँगा। ये देखिए जस्ट इसके ऊपर ही क्लोजिंग दी, तो मैं इसको कंसिडर नहीं करूँगा, मैं इसको कंसिडर नहीं करूँगा। तीसरा स्टॉक है मेरा कौन सा, Aether, Aether इंडस्ट्रीज है। तो ये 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 ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है। तो चलो आज हम इसका ही रिव्यू करते हैं, Aether इंडस्ट्रीज का रिव्यू करते हैं। इस स्टॉक्स के अंदर हो क्या रहा है, इस स्टॉक्स के अंदर हो क्या रहा है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं Aether की, जो बात करते हैं सबसे पहले अपन, हाँ, ये जो स्टॉक है इस स्टॉक को लेने का जो पर्पज है मेरा, ये देखिए मैं आपको क्लियर कट बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसमें बात करता हूँ मंथली व्यू की। तो मंथली के अंदर अपन देखते हैं कि ज़्यादा बड़ा कोई चार्ट नहीं है nse के अंदर। bse में मैं देखता हूँ एक बार दिखा कुछ ज़्यादा बड़ा चार्ट मिलता है क्या। bse के अंदर भी सेम ही है, तो अपन nse को क्लियर लेते हैं, nse को। तो ये मेरा ज़्यादा बड़ा चार्ट नहीं है, अभी जुलाई के अंदर तो जुलाई जून 2022 यानी लगभग एक साल ही हुआ इस स्टॉक्स को आए हुए, तो ज़्यादा बड़ी इसमें कोई ग्रोथ नहीं है। अब उसके बाद दोबारा अपन देखते हैं कि अपन को जैसे यहाँ पे अपन क्लियर कट देख पा रहे हैं कि मंथली चार्ट पे हमें कोई भी मूवमेंट नहीं मिल, कोई भी ये ट्रिगर नहीं मिला है काम करने के लिए। तो हम इस स्टॉक्स को देखते हैं वीकली चार्ट पे हम लोग लेके जाते हैं। तो वीकली चार्ट पे मैं आपके सामने वीकली चार्ट लगा देता हूँ। तो ये वीकली चार्ट मैंने लगा दिया है यहाँ पे आपके सामने। अब वीकली चार्ट पे अपन देख रहे हैं, देख, देख रहे हैं कि इसका एक हाई मार्क करते हैं अपन। तो ये वाला एक हाई है, ये वाला, ये वाला हाई है, ये मैं इसको यहाँ पे मार्क करता हूँ, जो कि मेरा हाई है नियर अराउंड 1050, एक हज़ार पचास रुपये मेरा एक हाई है। अब एक हज़ार पचास रुपये हाई आने के बाद यहाँ पे इसने एक रिजेक्शन दे दिया, यहाँ पे इसने एक रिजेक्शन दे दिया, तो वो रिजेक्शन भी यहाँ पे मैं मार्क कर लेता हूँ। ये मेरा रिजेक्शन हो गया एक हज़ार पचपन रुपये पे। अब वीकली के अंदर मेरी क्लोजिंग अगर एक हज़ार पचपन रुपये के ऊपर आती है तो मैं इसमें से कंसिडर करूंगा कि हाँ ये मेरी कंफर्म है, परफेक्ट एंट्री है, अदरवाइज तो नहीं करूंगा। और आप देख ही पा रहे हो कि वीक चल ही रहा है, तो वीक चल रहा है तो हम इस कैंडल को कंसिडर कैसे कर सकते हैं। हम तो क्लोजिंग बेसिस काम करते हैं सारा सारा। So we will not consider it while if we close, if we close above 1055 then we can consider it. तो ज़्यादा कुछ ट्रिगर हमें मिला नहीं, तो हम लोग इस पर सीधे चलते हैं डेली चार्ट पे। तो डेली चार्ट पे जाने का मतलब ये है कि हमारा जो मोमेंटम है, डेली चार्ट पे जाने का मतलब ये है कि हमारा जो मोमेंट है, मोमेंटम वो 10 से 15% के लिए रहेगा, या 15 से 20%, ज़्यादा से ज़्यादा 20% तक का मोमेंट है। उसके बाद हमारी कोई मोमेंट इसमें, हम उसमें आगे कोई बात नहीं करेंगे। तो ये मेरा एज ए, एज ए मान के चलिए इसको मेरे, मेरा एक trading स्टॉक है।
अब देखिए डेली चार्ट पे मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। डेली चार्ट पे आपको मैं इसलिए दिखाता हूँ कि स्टॉक्स मेरे पास पहले से होल्ड है और होल्ड कितने रुपए से वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो चार्ट आपके सामने दिख रहा है वो डेली का चार्ट है। डेली के चार्ट पे ये लाइफ टाइम इसका हाई था जो कि अराउंड एक हज़ार पचास रुपये है। अब मैं यहाँ से एक लाइन को, ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करता हूँ। इस ट्रेंड लाइन को इस ट्रेंड लाइन से मिला के मैं ड्रॉ करता हूँ। ये दोनों ट्रेंड लाइन इनको मैं यहाँ से ड्रॉ करता हूँ। तो ये देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके की ट्रेंड लाइन हो गई थी। ये ये यहाँ से इस तरीके का ट्रेंड लाइन हुआ था। तो थोड़ी देर के मैं लिए ये चार्ट को हाइड कर देता हूँ, थोड़ी देर के लिए चार्ट को मैं हाइड कर देता हूँ। और यहाँ पे इस कैंडल पे 31 मार्च का जो क्लोजिंग था, डे का क्लोजिंग था, वहाँ पे इसने क्या दे दिया था, ब्रेकआउट दे दिया था। और ब्रेकआउट के जस्ट बाद इसने रिटेस्ट किया तो मेरी एंट्री नियर अराउंड 930 पे हो गई थी। मेरी एंट्री नियर अराउंड 930 पे हो गई थी और स्टॉप लॉस लगाया था मैंने। ये जो ब्रेकआउट कैंडल है ये छोटी थी बिल्कुल, तो इस कैंडल का मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया था। एट सिक्सटी फाइव रुपीज़ का मेरा स्टॉप लॉस था और नाइन थर्टी की मेरी, नाइन थर्टी की मेरी क्या थी, एंट्री थी। तो मेरे लिए जाने के लिए लगभग लगभग साठ पॉइंट थे। मेरे लिए जाने के लिए लगभग मेरे पास साठ पॉइंट थे और ऊपर, ऊपर मेरे पास कितने पॉइंट थे, ऊपर मेरे पास सौ पॉइंट से ज़्यादा थे। ऊपर मेरे पास सौ पॉइंट से ज़्यादा, अप्रोक्सीमेट आप देख ही पा रहे हो नाइन थर्टी टू एक हज़ार पचपन, तो लगभग सौ पॉइंट मेरे को यहाँ पे एग्जैक्ट मिल गए। तो मेरा लगभग लगभग ये रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल था, लगभग लगभग मेरा ये रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल था, इस वजह से मैंने यहाँ पे ये ट्रेड करी। अब देखिए यहाँ पे स्टॉक रिटेस्ट करने के साथ ही वापस नीचे आ गया, जो कि near around, near around nine eight ninety five था। उसके बाद स्टॉक ने कोई भी स्टॉप लॉस हिट नहीं किया। उसके बाद स्टॉक ने वापस गया और वापस इसने यहाँ पे रेड कैंडल के साथ क्लोजिंग दी। तो रेड कैंडल का तो कोई अपन को मतलब ही नहीं था यहाँ पे, लेकिन फिर भी मैं आपको ये दिखाता हूँ कि भाई रेड कैंडल के साथ क्लोजिंग दी और उसके बाद इसने एक ग्रीन बड़ा कैंडल खड़ा कर दिया यहाँ पे। उसके बाद स्टॉक ऊपर गया, लगभग एक हज़ार रुपये पे चला गया स्टॉक। एक हज़ार रुपये पे जाने के बाद ये देखिए वापस स्टॉक ने नीचे आया, धीरे धीरे दिखाता हूँ, और इसी, इसी लाइन को इसने रेस्पेक्ट किया, इसी लाइन को इसने रेस्पेक्ट किया, इसी लाइन को इसने रेस्पेक्ट किया। अब यहाँ पे मैं कुछ और क्वांटिटी मेरी ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे मैं, यहाँ पे नियर अराउंड ये, ये नियर अराउंड 900 के समथिंग मैं कुछ और क्वांटिटी मेरी ऐड कर देता हूँ और ये जो स्टॉप लॉस था ये उठा के मैं इस कैंडल पे डाल देता हूँ। ये जो स्टॉप लॉस उठा के मैं इस कैंडल पे डाल देता हूँ, तो लगभग लगभग मेरे पास अब छोटी सी रिस्क हो गई। अब मेरे पास बिल्कुल छोटी रिस्क हो गई और उसके बाद स्टॉक ने एक तरफा मूवमेंट दिया और मेरा जो फर्स्ट टारगेट है वो हिट हो गया। और इस वजह से मैंने यहाँ पे कुछ अपनी प्रॉफिट थी वो यहाँ पे इसने बुक कर ली। यहाँ पे attempt to, attempt to breakout यहाँ पे बिल्कुल ये फैल रहा, तो मैंने इसको, uh, यहाँ पे अपनी जो कुछ पोजीशन थी, वन थर्ड पोजीशन थी, मैंने उसमें अपनी जो एग्जिट कर ली थी। उसके बाद मैं वेट कर रहा था कि जैसे मुझे या तो डिप मिलेगा या मुझे ब्रेकआउट मिलेगा, तब मैं इसमें से दोबारा एंटर हो जाऊंगा। उसके बाद ये देखिए स्टॉक ने क्या किया, यहाँ पे क्लियर कट आपके सामने ब्रेकआउट दे दिया।
क्लियर कट आपके सामने ब्रेकआउट दे दिया, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ब्रेकआउट दिया। और आप उसका वॉल्यूम चेक करोगे तो वॉल्यूम भी इतना खतरनाक वॉल्यूम है, ये देखिए कितना खतरनाक वॉल्यूम है इसका। तो मैं इस, इसको, इस स्टॉक्स को यहाँ से होल्ड करूँगा। अब देखिए मैं तो इसमें इन्वेस्टेड हूँ नाइन हंड्रेड रुपीज़ से, और नाइन हंड्रेड रुपीज़ के बाद से मैं इन्वेस्टेड हूँ तो मेरी जर्नी है वो लगभग लगभग एक हज़ार, एक सौ पचास रुपये की मेरी जर्नी हो गई, ए, एक, लगभग दो सौ रुपये की जर्नी मेरे पास हो गई। क्लियर कट, क्लियर कट मैं बताता हूँ कि मेरी जर्नी, मेरी, मेरी जो जर्नी है, मेरी जर्नी, जर्नी है वो काफ़ी मतलब इसमें से बुलिश हो चुका हूँ मैं, इसमें से काफ़ी बुलिश हो चुका हूँ। तो अभी मैं लगभग लगभग 125 पॉइंट के प्रॉफिट पे खड़ा हूँ, अभी मैं 125 पॉइंट के प्रॉफिट पे खड़ा हूँ। और जैसे ही स्टॉक वापस इस नीचे आएगा और नीचे आएगा तो मैं इसमें से अपना जो एक ऑर्डर लगा देता हूँ, और वो ऑर्डर मेरा नियर अराउंड रहेगा मेरा एक हज़ार पचहत्तर रुपये का, नियर अराउंड एक हज़ार पचहत्तर रुपये का ऑर्डर रहेगा मेरा। एक सौ, एक हज़ार पचास रुपये का वेट नहीं करूंगा मैं, एक हज़ार पचहत्तर पे लगाऊंगा, वन जीरो सेवन फाइव में मैं अपना बाई ट्रिगर लगाऊंगा। तो कुछ क्वांटिटी और मैं इसमें ऐड करूंगा और उसके बाद मेरा टारगेट है वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से मैं आपको ये बताता हूँ कि देखिए अगर मेरा स्टॉक मुझे वापस एक सौ पचहत्तर रुपये में मिलता है, अगर मेरा स्टॉक मुझे काफ़ी एक सौ पचहत्तर रुपये में वापस मुझे मिलता है तो मैं इस स्टॉक्स के अंदर दोबारा मैं बाई एंट्री ढूंढूंगा, वापस बाई एंट्री ढूंढूंगा और स्टॉक मुझे मिलना चाहिए एक हज़ार पचहत्तर रुपये। और जैसे ही मुझे एक हज़ार पचहत्तर रुपये का मुझे एंट्री मेरी मिलती है तो मैं मेरा जैसे ही मेरा स्टॉक एक हज़ार पचहत्तर रुपये पे मुझे मिलता है तो मैं मेरा ये जो वाला जो स्टॉप लॉस है जो मेरा था एट नाइन्टी फाइव का, मैं उसको उठा के ये जो ब्रेकआउट कैंडल है इसका लो लगा दूंगा। ये जो ब्रेकआउट कैंडल है इसका मैं लो लगा दूंगा, ये जो ब्रेकआउट कैंडल है मैं इसका लो लगा दूंगा। और यहाँ पे स्टॉक्स ने वापस यहाँ पे ये रिटेस्ट करेगा, तो रिटेस्ट करने का जो लगभग लगभग मेरे पास एग्जैक्टली यहाँ पे मैं यहाँ तक इसका यहाँ वेट करूंगा कि मैं मेरा जो एंट्री पॉइंट एक हज़ार पचहत्तर रुपये रहेगा तो एक हज़ार पचहत्तर रुपये मेरी एंट्री हो जाएगी, तो मेरा स्टॉप लॉस एक हज़ार दस रुपये हो जाएगा। और जैसे ही आ, मतलब एंट्री होगी तो उसके बाद स्टॉप यहाँ से स्टॉक यहाँ से अपवर्ड की जर्नी स्टार्ट करेगा, क्योंकि वॉल्यूम को अपन देखते हुए काफ़ी स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है, वॉल्यूम है, एडीएक्स भी इसका शानदार है, आर एस आई सिक्सटी से बाहर निकल चुका है। तो मेरे लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हो गया और स्ट्रॉन्ग मूवमेंट भी इसमें आएगी। तो लगभग 20 परसेंट का मेरे को कंफर्म, कम से कम 20 परसेंट का मेरे को इसमें प्रॉफिट लेके इसमें से निकल जाना है। और अगर ऊपर की साइड और भी ज़्यादा ऊपर की साइड ये जर्नी एकदम से तेज़ मूवमेंट के साथ देता तो मैं कंटिन्यूसली इसमें बना रहूँगा। तो ये देखिए अब मैंने इसमें यहाँ पे मेरा जो एंट्री LEVEL मैंने आपको बता दिया है, तो मेरा एंट्री LEVEL लगभग लगभग ये वाला रहेगा एक हज़ार पचहत्तर रुपये और स्टॉप लॉस मैंने बता दिया एक सौ एक हज़ार दस रुपये का, लगभग पैंसठ रुपये का इसके अंदर आपको एसएल मिलेगा। और जैसे ही पैंसठ रुपये का इस आपके आपको इसमें एसएल लग रहा है तो मेरा जो टारगेट है, तो मेरा जो टारगेट है वो टारगेट फर्स्ट टारगेट मैं यहाँ से मार्क करूँगा कि मेरा जो फर्स्ट टारगेट है वो कहाँ तक मैं इसमें राइड करूँगा, जो कि मेरा फर्स्ट टारगेट है वो बारह सौ रुपये तक का मैं इसमें मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा। फर्स्ट टारगेट मेरा बारह सौ रुपये तक का है, तो मैं बारह सौ रुपये तक का ही मूवमेंट उसमें देखूंगा। और बारह सौ रुपये का मूवमेंट जैसे ही मुझे मिलता तो मेरा पंद्रह परसेंट का गेन है, मुझे एक हज़ार पचास से पंद्रह परसेंट का गेन बारह सौ रुपये होता है, तो वहाँ पे मैं अपनी पोजीशन को बुक कर लूँगा। और उसके बाद अगर स्टॉक मेरे फेवर में रहता है और स्टॉक उसके बाद अगर मेरे फेवर में रहता है तो मेरा नेक्स्ट टारगेट है, वो नेक्स्ट टारगेट ऊपर का लगभग तेरह सौ रुपये है। नेक्स्ट टारगेट ऊपर का लगभग तेरह सौ रुपये है, तो ये तेरह सौ रुपये भी मैं यहाँ तक होल्ड करूँगा। और तेरह सौ रुपये जैसे ही मेरा मुझे मिलता है तो बाईस परसेंट की जर्नी में ही बाईस परसेंट के प्रॉफिट में मैं खड़ा हो जाऊँगा। तो ये मेरी जर्नी रहेगी। तो इस तरीके से मैं अपने स्टॉक्स को होल्ड करूंगा और जैसे जैसे स्टॉक्स ऊपर जाता जाएगा और मुझे हायर लो के फॉर्मेशन में चलेगा तो मैं अपना जो ये जो स्टॉप लॉस रखा है ये भी मैं अपना स्टॉप लॉस है वो ऊपर की साइड में शिफ्ट करता जाऊंगा ताकि स्टॉप लॉस मेरा छोटा होता चला जाएगा। तो इस तरीके से मैं ये ट्रेड करूंगा। यहाँ पे डिस्क्लेमर डालता हूँ, कोई भी यहाँ पे बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको बाई और सेल करना है तो आप अपने तरीके से जो भी अपना फाइनेंशियल एडवाइजर है उसको पूछिए। ये मेरा जो एजुकेशन है pure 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 educational video है। अपने वीडियो को यहीं करता हूँ end up. Thanks, thanks for closing, have a nice day.